Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे ANATOMY OF HEART और ये हमारा PART-3 वीडियो लेक्चर है ऑन दिस टॉपिक। एंड आज कुछ और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स को सीखेंगे cardiovascular system and ANATOMY OF HEART के बारे में। तो हम सीखने वाले हैं मानव हृदय की संरचना की, जो हम काफ़ी सरल भाषा के अंदर, इजी लैंग्वेज के अंदर सीखने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज के लेक्चर में। Expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being one lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस कर सकते हैं study material, test series and the video lecture on app PharmaRocks. तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो गूगल प्ले स्टोर पर से PharmaRocks का मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। और अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो हम सीख रहे हैं कार्डियोवास्कुलर सिस्टम और उसके अंदर हमने पार्ट वन एंड टू के अंदर सीखा कि कार्डियोवास्कुलर सिस्टम को हम ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम भी कहते हैं, because ये सिस्टम का जो मेन काम है वो है ब्लड सप्लाई करना। साथ ही हमने सीखा कि ये सिस्टम का जो मेन ऑर्गन है वो है हमारा हार्ट, और ये सिस्टम का जो मेन बेसिक फंक्शन है ब्लड को सर्कुलेट करना और ब्लड के अंदर रहे न्यूट्रिएंट्स एज वेल एज जो ऑक्सीजन है वो बॉडी के सभी सेल की ओर अच्छे से पहुंचाने का काम करता है ये कार्डियोवास्कुलर सिस्टम। और इसके लिए उसे हेल्प करता है ब्लड वेसल्स की जो लार्ज कलेक्शन हम कह सकते हैं या फिर जो सबसे बड़ा नेटवर्क कह सकते हैं कि जो ब्लड वेसल्स का है वो इसको हेल्प करती है। तो CVS जो है वो तीन चीज़ों से कंपोज होता है, एक है हमारा हार्ट, दूसरा है ब्लड और third that is a blood vessels. और उसका काम है सर्कुलेट करना और ट्रांसपोर्ट करना न्यूट्रिएंट्स को, एमिनो एसिड्स को, इलेक्ट्रोलाइट्स को, oxygen, carbon dioxide, hormones and blood cell. तो ये सब हमने पार्ट वन एंड टू के अंदर ऑलरेडी सीखा है। फिर हमने नेचुरल जो पंप है हमारा बॉडी का हार्ट के बारे में जाना कि वो पंप करता है blood through the blood vessel और ये एक मस्कुलर ऑर्गन है। फिर ये चार फंक्शन हमने सीखे थे कि pumping oxygenated blood to the other part of the body, pumping the hormone, receive deoxygenated blood and forward it for oxygenation in lungs. मतलब कि जो हार्ट है उसका बेसिक फंक्शन तो हमें पता है कि वो पंपिंग का ही है, और पंपिंग किसका करना है तो ब्लड का पंपिंग करना है। और दो पाथवे जो है कि एक पल्मोनरी पाथवे कि जो लंग्स की ओर जाता है ऑक्सीजनेशन के लिए, और दूसरा सिस्टमिक सर्कुलेशन कि हमारे सभी बॉडी पार्ट्स की ओर जो है वो ब्लड पहुंचता है, और साथ ही हमारा जो ब्लड प्रेशर है वो भी मेंटेन करवाता है हार्ट। तो हमने सीखा कि हार्ट जो है वो टोटल चार चैम्बर के अंदर जो है वो डिवाइड होता है। एक है राइट साइड का एट्रियम और राइट साइड का ventricle, same like that left side का एट्रियम एंड लेफ्ट साइड का वेंट्रिकल। और ये चारों जो अलग-अलग पार्ट तैयार होते हैं या फिर चारों अलग-अलग चैम्बर्स तैयार होते हैं हार्ट के, उसके लिए इन्वॉल्वमेंट है ये वाल्व्स का कि ये एक tricuspid valve, pulmonary valve, mitral valve and aortic valve. तो यहीं पे मेन कॉन्सेप्ट है ये डायग्राम के अंदर ही हार्ट की एनाटॉमी का, कि वो समझते हैं कि यहाँ पे देखिए कि बीच में समझो कि मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ हार्ट की, तो इसके कारण जो हमारा हार्ट है वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। एक साइड हो गया उसका राइट साइड और दूसरा हो गया उसका लेफ्ट साइड। अब यहाँ पे समझना यह है आपको कि राइट साइड की ओर एट्रियम भी प्रेजेंट है और वेंट्रिकल भी प्रेजेंट है, बट ये दोनों एक दूसरे से अलग कैसे हो रहे हैं, सेपरेट कैसे हो रहे हैं। तो यहाँ पे ये जो आप रचना देख रहे हैं कि ये जो देख रहे हैं उसको हम वाल्व कहते हैं। तो ये जो ट्राइकोस्पिड वाल्व है उसका काम क्या है कि राइट साइड के एट्रियम और राइट साइड के वेंट्रिकल को एक दूसरे से सेपरेट करता है। तो ये वाला समझो कि इस तरह से हम ज्वाइंट कर दे तो यहाँ पे दो चैम्बर तैयार हो गए, चैम्बर वन और चैम्बर टू। चैम्बर वन हो गया राइट एट्रियम, चैम्बर टू हो गया राइट वेंट्रिकल, और उनको सेपरेट करने का काम किया ये ट्राइकोस्पिड वाल्व ने। उसी तरह से हम लेफ्ट साइड भी देखें तो यहाँ पे ये प्रेजेंट है MITRAL VALVE, और ये MITRAL VALVE आप देख सकते हैं कि ये वाला ये जो वाल्व पूरा है वो लेफ्ट साइड के एट्रियम और लेफ्ट साइड के वेंट्रिकल को एक दूसरे से सेपरेट कर देता है। तो यहाँ पे भी मैं इस तरह से ड्रॉ कर दूँ लाइन, तो ये समझो कि इसको मैं नंबर तीन और नंबर चार दे देता तो इस तरह से चार अलग-अलग चैम्बर्स तैयार हो गए हमारे हार्ट के। और वहाँ पे ये दो वाल आपने समझ लिए कि मित्राल और ट्राइकोस्पिड वाल। अब दूसरे जो दो वाल है कि एक पल्मोनरी वाल है और यहाँ पे ऑर्टिक वाल। तो पल्मोनरी वाल क्या करता है कि जब राइट एट्रियम में से राइट वेंट्रिकल के अंदर जब ब्लड आता है, कि आप यहाँ पे जो डायरेक्शन देख सकते हैं कि जो ब्लड आ रहा है ये ब्लड यहाँ से राइट एट्रियम, राइट एट्रियम से आया राइट वेंट्रिकल में, तो यहाँ से अब जब वो लंग्स की ओर उसको जाना है तो ये पल्मोनरी वेन के पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू जाएगा। यहाँ पे देखो ये लिखा है पल्मोनरी आर्टरी, तो ये पल्मोनरी आर्ट की आर्टरी के थ्रू इस ब्लड को जो है वो जाना है लंग्स की ओर। तो जब ये वाला वाल ओपन होगा कि जिसको पल्मोनरी वाल कहेंगे, तो ही पल्मोनरी आर्टरी के अंदर ब्लड जो है वो पहुंचेगा राइट साइड के वेंट्रिकल में से। उसी तरह से जब लंग्स में से ब्लड वापस आता है और लेफ्ट एट्रियम में से लेफ्ट वेंट्रिकल में आ जाएगा, तो यहाँ से जब उसको सिस्टमिक सर्कुलेशन के अंदर जाना है तो ये है ऑर्टा, तो लेफ्ट वेंट्रिकल में से ये ऑर्टा के अंदर होके जब उसको सिस्टमिक सर्कुलेशन के अंदर जाना है अलग-अलग बॉडी पार्ट्स की ओर, उस वक्त भी ये वाला वाल ओपन होना जरूरी है और ये वाल को हम कहते हैं ऑर्टिक वाल। तो ये चारों वाल का इन्वॉल्वमेंट है, मतलब कि हार्ट की जो रचना है वो एकदम सिंपल है। आपको चार ये चैम्बर्स खास याद रख लेने हैं कि चार चैम्बर में वो डिवाइड हुआ, कि इस तरह से ये चार चैम्बर कर लिए और याद रखने हैं चार वाल्व। और इस तरह से ये जो सेंटर लाइन जो मैंने बताई कि जो सेप्टम होती है वो सेप्टम एक राइट साइड और लेफ्ट साइड दोनों को जो है वो सेपरेट करती है। और ये देख सकते हैं आप ये दो चैम्बर्स और उसी तरह से यहाँ पे ये दो चैम्बर, इस तरह से टोटल चार चैम्बर्स के अंदर हार्ट जो है वो हमारा डिवाइड होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो नॉर्मल ब्लड फ्लो होता है कि राइट एट्रियम में जो ब्लड आ रहा है वो राइट वेंट्रिकल में, वहाँ से ये जाता है लंग्स की ओर, लंग्स में से उसका ऑक्सीजनेशन होने के बाद ये आएगा फिर से लेफ्ट साइड के एट्रियम के अंदर, वहाँ से वेंट्रिकल के अंदर और वेंट्रिकल में से फिर जाता है सिस्टेमिक सर्कुलेशन के अंदर। तो इस तरह से उसका पूरा पाथवे जो है वो तैयार होता, तैयार होता है। फिर से समझिए कि अलग-अलग ये बॉडी पार्ट्स में से ये ब्लड आ रहा है, राइट एट्रियम में आ गया है, राइट एट्रियम में से राइट वेंट्रिकल, यहाँ से ये जा रहा है लंग्स के अंदर, लंग्स से वापस आके पल्मोनरी वेन के थ्रू लेफ्ट एट्रियम के अंदर, वहाँ से लेफ्ट वेंट्रिकल, वहाँ से ये ऑर्टा के थ्रू अलग-अलग बॉडी पार्ट्स की ओर वो आगे बढ़ेगा। तो इस तरह से ये पूरा जो पाथवे है वो तैयार होता है हमारे बॉडी के अंदर। और इसके अंदर जो हार्ट का मेन फंक्शन है कि दो तरह के सर्कुलेशन में हेल्प करना, एक सिस्टेमिक सर्कुलेशन के अंदर, दूसरा पल्मोनरी सर्कुलेशन के अंदर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो डायग्राम है वो आपको यहाँ पे समझना है इजीली कि जो ये वाला डायग्राम है तो यहाँ पे आप कलर देख सकते हैं कि एक जो कलर है वो है ब्लू कलर और दूसरा कलर यहाँ पे दिखाया है रेड कलर, कि ये ये वाला पोर्शन आप रेड देख सकते हैं, यहाँ पे ये ब्लू कलर है। तो उसका मतलब क्या है? तो उसका मतलब एक ही है कि जो ब्लू कलर वाला रीजन है वहाँ पे लिखा है कि ब्लैक ब्लड लिखा है और ये वाला जो है वो रेड ब्लड है। तो ब्लैक या फिर जो ब्लू ब्लड है उसका मतलब ये है कि ये ब्लड के अंदर ऑक्सीजन जो है वो काफ़ी कम अमाउंट में है, that means very less oxygen, या फिर पुअर भी लिख सकते हैं। जबकि ये जो आर्टेरियल ब्लड है वो रेड कलर का है बिकॉज वो जो है वो हाई अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन उसके अंदर प्रेजेंट है, बिकॉज कि ये जो ब्लड है वो प्रॉपर ऑक्सीजनेशन होने के बाद आ रहा है लंग्स में से। तो यहाँ पे देखिए पाथवे कि अलग-अलग ऑर्गन्स, ऑर्गन सिस्टम में से ये ब्लड जो है वो राइट साइड के एट्रियम में आया, राइट साइड के एट्रियम में से वो जा रहा है ये पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू लंग्स के अंदर, फिर वहाँ से पल्मोनरी वेन के थ्रू लेफ्ट साइड के एट्रियम, लेफ्ट साइड के एट्रियम में से वो ब्लड अब जा रहा है अलग-अलग बॉडी पार्ट्स की ओर। तो ये वाले डायग्राम से भी आपका काफ़ी कॉन्सेप्ट जो है वो यहाँ पे क्लियर हो जाता है कि एक पाथवे जो है वो सिर्फ लंग्स की ओर जाता है और लंग्स में से वापस ब्लड को हार्ट के अंदर लाता है ऑक्सीजन एंड CO2 का एक्सचेंज करवा के। और दूसरा जो पाथवे है कि जो ऑर्टा के थ्रू जाता है और ये सिस्टमिक सर्कुलेशन के अंदर ब्लड को पहुंचाने का काम करते हैं। तो हार्ट का जो आपको स्कीमेटिक डायग्राम ड्रॉ करना है वो आपके पास दो ऑप्शन है, एक ये वाला डायग्राम भी ड्रॉ कर सकते हो और ये सेकंड वाला, दोनों में से जो भी आपको इजी लगे वो डायग्राम जो है वो एग्जाम्स के अंदर आप ड्रॉ कर सकते हैं, डिपेंड ऑन योर सूटेबिलिटी। तो यहाँ पे आप कलर भी कर सकते हैं कि जैसे कि समझो कि ये वाले जो है पूरा, तो राइट साइड का जो पूरा पोर्शन आप देख सकते हैं, तो इस तरह से ये पूरा चैम्बर एक तैयार होता है एट्रियम का। सेम लाइक दैट यहाँ पे भी आप राइट साइड का एट्रियम कलर कर सकते हैं, फिर नीचे की ओर वेंट्रिकल्स। तो दोनों जो एट्रियम्स है कि चाहे वो लेफ्ट है या फिर राइट साइड, तो दोनों के अंदर एक आपको हमेशा डिफरेंस याद रखना है और एक कॉमन चीज़ भी कि दोनों का काम है ब्लड को पहले तो रिसीव करना, चाहे ये लेफ्ट साइड का हो या फिर राइट साइड को, दोनों ब्लड को सबसे पहले रिसीव करते हैं। तो ये हो गई उन दोनों के बीच की कॉमन बात। बट डिफरेंस ये है कि जो राइट साइड के एट्रियम के पास जो ब्लड है वो ऑक्सीजन पुअर ब्लड है, मतलब कि उनके अंदर ऑक्सीजन बहुत ही कम अमाउंट में होता है, जबकि लेफ्ट एट्रियम के पास जो ब्लड रिसीव होता है वो ऑक्सीजन रिच ब्लड होता है, बहुत सारा ऑक्सीजन उसके अंदर प्रेजेंट होता है, because ये लंग्स की ओर से ऑक्सीजनेशन के बाद आ रहा है वो ब्लड। इसीलिए आप देखो यहाँ पे लिखा है कि ब्लड का ये पाथवे दिखाया है कि एट्रियम में से ये वेंट्रिकल, वेंट्रियम में से ये ब्लड टू द लंग्स, फिर वही ब्लड वापस आता है ब्लड फ्रॉम द लंग्स और वो लेफ्ट साइड के एट्रियम के अंदर आता है, और फिर वहाँ से ये ऑर्टा के थ्रू आप देख सकते हैं कि ब्लड टू द बॉडी. तो इस तरह से ये डायग्राम से भी आप एनाटॉमी जो है वो खास अच्छे से समझ सकते हैं। तो हार्ट के जो चार चैम्बर मैंने ऑलरेडी आपको समझा दिए, एट्रिया, वेंट्रिकल, फिर जो दूसरे जो पार्ट है या फिर सर्कुलेशन हम समझे तो पल्मोनरी एंड सिस्टेमिक सर्कुलेशन। फिर यहाँ पे जो हमें मेन समझना है कि जो हार्ट के जो चार वाल, तो जो चार वाल आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक है पल्मोनरी वाल, एक है tricuspid valve, aortic valve and mitral valve. तो ये वाल्व्स का काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्वॉल्वमेंट है कि जो ब्लड सर्कुलेशन होता है, कि जो हम आगे नेक्स्ट PART-3 के अंदर सीखेंगे किस तरह से प्रॉपर ब्लड सर्कुलेशन होता है। तो क्या होता है कि जो ट्राइकोस्पिड वाल है उसका जो मेन हम देखें तो अब तक जिस तरह से आप समझे हैं उसके अकॉर्डिंग टू आप देख सकते हैं कि जो ट्राइकोस्पिड वाल है वो हमेशा सेपरेट करता है एट्रियम को वेंट्रिकल से, और वो भी राइट साइड के। तो जो मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था कि जब भी आप हार्ट की एनाटॉमी सीखते हो तो सबसे पहले आपको ये एक सेंटर में लाइन ड्रॉ करके एक साइड राइट साइड लिख लेनी है और एक लेफ्ट साइड, और एक यहाँ पे दो लाइन इस तरह से कर लेनी कि जिससे हार्ट के जो चार चैम्बर है वो तैयार हो जाए। तो ये वो ऊपर वाला चैम्बर मतलब कि राइट साइड का एट्रियम, तो वहाँ पे आर ए लिख सकते हैं, नीचे की ओर राइट साइड का है वेंट्रिकल है, उसी तरह से ये लेफ्ट साइड का वेंट्रिकल और ये राइट लेफ्ट साइड का एट्रियम। तो ये एब्रीविएशंस आप लिख दोगे तो काफ़ी इजीली समझ में आ जाएगा कि ट्राइकोस्पिड जो वाल है उसका मेन फंक्शन ये है कि इसका काम मेन एक ही है कि right atrium and right ventricle ये दोनों को एक दूसरे से सेपरेट करने का काम करता है। तो यहाँ पे भी दिखा है, देखो कि separate the right atrium from the right ventricle. तो दोनों राइट साइड के जो एट्रियम है या फिर वेंट्रिकल, दोनों को एक दूसरे से सेपरेट करवाने का काम है ये ट्राइकोस्पिड वाल्व का। उसी तरह से ये वाला जो MITRAL VALVE है वो भी फंक्शन है similar to the tricuspid valve, but यहाँ पे राइट एट्रियम के बजाय हो जाएगा लेफ्ट एट्रियम एंड वेंट्रिकल। तो mitral valve separate the left atrium from the left ventricle. तो यहाँ पे आपको एक ही वर्ड चेंज करना है कि ट्राइकोस्पिड की जो राइट साइड के एट्रियम एंड वेंट्रिकल्स को एक दूसरे से सेपरेट करता था, same like that mitral valve की जो लेफ्ट साइड के एट्रियम एंड वेंट्रिकल्स को एक दूसरे से सेपरेट करता है। अब आगे सीखते हैं दूसरे दो वाल्व, एक है पल्मोनरी वाल्व। तो पल्मोनरी वाल्व की रचना क्यों की गई है? तो पल्मोनरी वाल्व क्या करता है कि जब ये जो ब्लड ये राइट साइड के वेंट्रिकल के अंदर आता है और यहाँ से इसको जाना है ये लंग्स की ओर, इसका मेन पाथवे अब है कि राइट वेंट्रिकल में से ब्लड को लंग्स की ओर जाना है, तो उसके लिए जो ब्लड को ले जाने वाली जो आर्टरी है उसका नाम है ये पल्मोनरी आर्टरी। और ये पल्मोनरी आर्टरी का जो स्टार्टिंग पॉइंट है कि जो हम ओपनिंग कह सकते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे ये वाल आया हुआ है, तो ब्लड अब क्या करेगा कि ये वाल जो है वो बंद हो जाएगा, ट्राइकोस्पिड वाल जो है वो क्लोज हो जाएगा और ये वाल जो है वो ओपन होगा, जिसके कारण राइट एट्रियम में से जो ब्लड है वो ये पल्मोनरी वाल्व को ओपन करके, ये पल्मोनरी वाल्व को ओपन करके जाएगा लंग्स के अंदर। तो यहाँ पे लिखा है कि between the right ventricle and the pulmonary artery की ये राइट एट्रियम होगा, ये पल्मोनरी आर्टरी हो गई, और which carries blood to the lungs, और ये क्या करता है, ब्लड को लंग्स की ओर कैरी करता है। उसी तरह से आसान भाषा में समझ लीजिए ऑर्टिक वाल के, के बारे में। तो लंग्स ने तो अपना काम कर दिया ऑक्सीजन एंड CO2 का एक्सचेंज करने का। अब ये जो ब्लड है कि जिसके अंदर ऑक्सीजन आ चुका है, वो ब्लड ये पल्मोनरी वेन्स के थ्रू आएगा ये लेफ्ट साइड के एट्रियम के अंदर। लेफ्ट साइड के एट्रियम में से ये MITRAL VALVE को ओपन करके हमें पता है कि वो ब्लड लेफ्ट साइड के वेंट्रिकल के अंदर आ जाएगा। अब लेफ्ट साइड के वेंट्रिकल में से ये ब्लड को जाना है बॉडी के अलग अलग पार्ट्स की ओर, तो इसलिए ये ऑर्टा जो है वो प्रेजेंट है। तो ऑर्टा क्या करेगी, उसका जो ओपनिंग है वहां पे ये वाल आया हुआ है ऑर्टिक वाल। तो जब ब्लड को लेफ्ट वेंट्रिकल में से ये ऑर्टा के थ्रू अलग अलग बॉडी पार्ट्स की ओर जाना है तो उस वक्त ये वाल जो है वो ओपन हो जाएगा। तो aortic valve is between the left ventricle and the aorta which carry blood to the body. अब ये ब्लड ये वाल ओपन करेगा, उस वक्त MITRAL VALVE जो है वो क्या रहेगा, बंद रहेगा, और ये ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल में से चला जाएगा अलग अलग बॉडी पार्ट्स की ओर। तो ये हो गया सिंपल कि दोनों वाल की एक ऑर्टिक वाल है या फिर पल्मोनरी वाल, ये दोनों का इजी फंक्शन। और उसके बाद हार्ट की ANATOMY के अंदर ये पॉइंट बाकी बचता है, वो है हार्ट के लेयर्स। तो हार्ट की जो वॉल होती है, जो दीवार होती है, वो भी अलग-अलग लेयर्स की बनी हुई होती है। जैसे कि एक लेयर है ये मायोकार्डियम, कि बीच का जो ये वाला पूरा आप ये जो रीजन देख रहे हैं कि जो अभी मैं लाइंस ड्रॉ कर रहा हूँ, तो इसको कहते हैं myocardium. And this is the muscular tissue of the heart. Heart की जो मेन मस्कुलर टिश्यू है उसको हम मायोकार्डियम कहते हैं। फिर आता है एंडोकार्डियम, कि जो सबसे अंदर की ओर है कि tissue lines the inside of the heart and protect the valve and chamber. तो ये डायग्राम में देखो कि यहाँ से ये जूम करके आपको यहाँ पे वो लाइन दिखाई गई है। तो जो रेड वाला जो ये पोर्शन आप ये वाला देख सकते हैं, तो वो तो मायोकार्डियम आपने समझ लिया, बट मायोकार्डियम से आगे की ओर कि जो इनसाइड का पोर्शन है, कि हार्ट के अंदर की साइड का पोर्शन, तो वो बनता है ये एंडोकार्डियम। कि मतलब कि जब हार्ट से आप शुरुआत करते तो सबसे पहले आएगा ये एंडोकार्डियम आएगा, उसके बाद आएगा ये मायोकार्डियम का लेयर। तो एंडोकार्डियम की जो सबसे अंदर है, एंडोकार्डियम के बाद जैसे आप आगे बढ़ते हैं तो आप पहुंचते हैं ये मायोकार्डियम की ओर, और मायोकार्डियम से भी आप आगे जाते हैं तो रीजन आएगा एपिकार्डियम का, कि वो एक तीसरा मेन लेयर है हमारे हार्ट का। तो तीसरा main layer that is epicardium, and this protective layer consist mostly of connective tissue and forms the innermost layer in the PERICARDIUM. PERICARDIUM का जो सबसे अंदर का या फिर ये जो लेयर में सबसे पहले एंडोकार्डियम, फिर मायोकार्डियम और उसके बाद आने वाला ये number three that is epicardium. तो ये वन, ये टू और ये थ्री। उसके बाद ये है पेरिकार्डियल कैविटी है या फिर स्पेस हम कह सकते हैं। उसके बाद सबसे बाहर का ये पोर्शन फाइब्रस PERICARDIUM कहा जाता है। तो PERICARDIUM मतलब कि thin protective coating that surround the outer part, मतलब कि जैसे हमने कहा कि एंडोकार्डियम सबसे अंदर का भाग है इनसाइड, तो बाहर का भाग मतलब कि जो आउटसाइड है वो लेयर आउटसाइड के लेयर्स तैयार करता है ये PERICARDIUM. तो PERICARDIUM में एक फाइब्रस PERICARDIUM आता है और parietal layer of serous pericardium, तो एकदम फाइब्रस और सेरस PERICARDIUM आएगा। तो ये वाले मैं लिखता हूँ ये पी, ये दोनों जो पी लिखे वो दोनों PERICARDIUM के लेयर है। फिर यहाँ पे पेरिकार्डियल कैविटी आती है और उसके बाद ये थ्री टू एंड वन जो स्टार्ट हुए वो आ गए अंदर के लेयर कि एक एंडोकार्डियम, दूसरा मायोकार्डियम और तीसरा एपिकार्डियम। तो ये तीन मेन लेयर्स और PERICARDIUM की जो पूरा कोटिंग है। तो यहाँ पे आपको समझना है कि जब एमसीक्यू के अंदर ये वर्डिंग आप देखो कि प्रोटेक्टिव कोटिंग और वो भी लिखा हो जब थीन लिखा हो और ये वर्ड कि surround the other parts of the heart, तो उसको आप कहोगे PERICARDIUM. उसको क्या कहोगे? PERICARDIUM. फिर समझे कि लिखा है कि protective layer mostly consist of connective tissues and form of innermost layer of pericardium, तो उस वक्त आंसर आएगा एपिकार्डियम का। तो यहाँ पे देखिए आप PERICARDIUM देख सकते हैं कि जैसे कोई आप पैकिंग करते हो तो पैकिंग के दौरान जैसे हम कोई एक कवर तैयार करते हैं, कोट तैयार करते हैं, सेम लाइक that hearts के जो चैम्बर्स है उसके जो वॉल है उसके ऊपर जो पूरा एक लेयर है वो है ये PERICARDIUM का। तो ये पूरा जैसे आप एक पाउच जैसा देख सकते हैं और उसको इस तरह से आप ओपन करो डिसेक्शन के लिए तो इस तरह से ये पूरा ऊपर का PERICARDIUM आप रिमूव भी कर सकते हैं कि जिसके दो पार्ट मैंने जैसे कहा आपको, एक फाइब्रस होता है और दूसरा सेरस होता है। सेरस आगे पेरिएटल एंड विसरल PERICARDIUM के अंदर जो है वो डिवाइड होता है और जो स्पेस होती है वहाँ पे प्रेजेंट होता है ये पेरिकार्डियल फ्लूइड।
तो pericardium also known as a pericardial sac is a double wall sac containing the heart and the root of the great vessels. And it has a two layers, जैसे अभी हमने डायग्राम में देख लिया उस तरह से दो लेयर उसके, fibrous pericardium and serous pericardium. तो ये आपको लेयर्स सीखने थे ह्यूमन हार्ट्स के। नेक्स्ट जो हमें सीखना है अगले लेक्चर में वो है ब्लड का सर्कुलेशन कैसे होता है, कि ऑक्सीजन रिच ब्लड और ऑक्सीजन पुअर ब्लड कौन से साइड होता है और कैसे ये सिस्टमिक सर्कुलेशन अचीव होता है। तो हमारा नेक्स्ट लेक्चर है ब्लड सर्कुलेशन। हार्ट की एनाटॉमी हमने यहाँ पे डिटेल में समझ ली है। नेक्स्ट लेक्चर में ब्लड सर्कुलेशन समझेंगे। तो एक्सेस करिए PHARMAROCKS के लेक्चर नोट्स, यूज़ करिए PHARMAROCKS, ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस करिए study material, test series and the video lecture on F PHARMAROCKS. So good luck and all the best.